इस 20 रुपीज़ के अर्थन पॉट को मिनिमम 400 रुपये के क्राफ्ट में कन्वर्ट करें बिल्कुल आसान तरीके से। मैं हूं नरेंद्र, दिल्ली इंडिया से, और आप देख रहे हैं मेरा चैनल craft pocket. दोस्तों, इस अर्थन पॉट का हर जगह लोकल नाम होता है, जैसे उत्तर में घरिया या कई जगह इसे kuliya भी बोला जाता है। भाई दूज और कई धार्मिक काम में प्रयोग में लाते हैं। मुझे 5 रुपये का एक मिला, हम 4 सेट पे काम करेंगे। दोस्तों, ये वॉल पुट्टी है, किसी भी हार्डवेयर की दुकान पे आसानी से बहुत ही सस्ते में मिल जाता है। आइए जानते हैं कि इससे डो कैसे बनाते हैं। इसमें केवल पानी मिलाकर हम डो बना सकते हैं। बेस्ट रिजल्ट के लिए आपको यही ब्रांड इस्तेमाल करना चाहिए। 4 चम्मच वॉल पुट्टी पाउडर लें और 3 चम्मच पानी मिलाएं। ज़रूरत हो तो बाद में आधा चम्मच और मिला सकते हैं। इसे चम्मच से अच्छी तरीके से मिलाएं। इसे चम्मच से इतना मिलाएं कि पूरे पाउडर में मॉइस्चर अच्छी तरह से समा जाए और ध्यान रहे ये गीला नहीं होना चाहिए, हल्का सा रुखड़ा होना चाहिए। बाद में ज़रूरत के हिसाब से इसमें पानी मिला सकते हैं। जैसे ही पूरे पाउडर में मॉइस्चर आता है तो चम्मच और बाकी जगह से पाउडर को हाथों से समेटकर उसे आप मुट्ठी में बांधकर एक जगह करने की कोशिश करें और फिर दोनों हाथों से उसे रोल करें। रोल करते समय वॉल पुट्टी को गिरने दें, फिर रोल करें, फिर इसे फोल्ड करें। ये प्रक्रिया बार बार दोहराएं। रोल करें, फोल्ड करें, जब तक कि आपका डो मुलायम ना हो जाए। जब तक आपका डो सॉफ्ट नहीं हो जाता तब तक ये प्रक्रिया जारी रखें। अगर आपको लगे कि ये बहुत हार्ड है तो बस 2 बूंद पानी मिलाएं और अगर आपको लगे ये गीला है तो थोड़ा सा वॉल पुट्टी मिला लें। जैसे ही आपका डो सॉफ्ट हो जाता है और डो बनकर तैयार हो जाता है, इसे गीले कपड़े से ढक लें। आपने वॉल पुट्टी से कभी काम नहीं किया तो पहले 2 चम्मच से डो बनाने का प्रैक्टिस करें। प्रैक्टिस बार बार करें। जब एक बार डो बन जाता है फिर क्राफ्ट बनाने की तैयारी करें। ये डो 3 से 4 घंटे ही चल पाता है, तो इसलिए हम ज़रूरत के हिसाब से इसे बनाते हैं। जैसे ही आपका डो बन जाता है तो हाथों को धोने के लिए एक अलग बाउल या कोई भी बर्तन रखें, उसमें हाथों को अच्छी तरह से धोएं। जो पानी है, जिस पानी में आपने हाथ धोया है, उस पानी को डायरेक्ट ड्रेन में या वॉश बेसिन में ना डालें। क्राफ्ट करते समय लगातार इसी में हाथ धोएं और 6 घंटे तक छोड़ दें। ऊपर का पानी फेंक दें और नीचे का जो गाद है उसे डस्टबिन में डाल दें। क्राफ्ट बनाने से पहले हाथों को धो लें और एक अच्छे मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल करें। अर्थन पॉट पे केवल पानी लगाएं और वॉल पुट्टी के डो से थोड़ा थिक कॉयल बनाकर नीचे की तरफ लपेटें और इसे नाइफ से या केवल उंगलियों से ही शेप दें। इसे हमें बिल्कुल एप्पल की तरह शेप देना है, राउंड शेप देना है। आप चाहें तो पुराने नाइफ का इस्तेमाल कर सकते हैं या अगर आपके पास स्कल्पचर्स के टूल्स हों तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। स्मूथ करने के लिए केवल पानी का इस्तेमाल करें। जैसे ही नीचे का शेप राउंड आ जाता है तो ऊपर की तरफ भी वॉल पुट्टी लगाकर इसे कंप्लीट राउंड करें। चारों सेट पे इसी तरह काम करके इसे राउंड शेप दें और इसे अच्छी तरह ड्राई होने दें। जैसे ही क्राफ्ट ड्राई होता है तो 320 के रेगमाल यानी सैंड पेपर से इसकी अच्छी तरह घिसाई करें। जो अनइवन एरिया है उसे इवन करें, ये बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा। एक चम्मच वॉल पुट्टी पाउडर में एक चम्मच पानी मिलाएं और इसका गाढ़ा घोल बनाएं। चिपकाने का काम हम इसी से करेंगे। वॉल पुट्टी डो से पतले पतले कॉइल्स बनाएं और दो क्राफ्ट पे ऊपर और नीचे दोनों तरफ बॉर्डर बनाएं। ये काम आप वॉल पुट्टी के घोल से चिपका कर करें। बॉल पेन का अगला हिस्सा, इसी से आप सर्कल वाले टेक्सचर बना सकते हैं। दोनों सेट पे ये काम करें और इसे ड्राई होने दें। अगले सेट पे काम करने के लिए वॉल पुट्टी के डो से पतले पतले शीट्स बनाए, थोड़े लंबे वाले। शीट को सावधानीपूर्वक उठाकर और जो क्राफ्ट है उसके चारों तरफ वॉल पुट्टी का घोल लगाकर चारों तरफ इसे पैरेलल यानी समानांतर रूप से चिपका ले। अगर आपसे एक बार में ये सारा हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो दो बार में ये काम करें। और जो बीच का जो पोर्शन है उसे केवल पानी से स्मूथ करके मिला ले। ऊपर और नीचे का जो पोर्शन है उसे नाइफ के सहारे बिल्कुल एक सीधाई में करने की कोशिश करें और पानी से इसे स्मूथ कर ले। पेंसिल के नोक से या क्रोशिए से ये टेक्सचर बनाए। ये काम गीले में ही करना है। पूरे पे बनाए और ड्राई होने दे। जैसे ही ड्राई हो जाता है तो फिर से पतले कॉइल्स बनाकर ऊपर और नीचे की तरफ दो बॉर्डर बना ले और इसे ड्राई होने दे। डो से बिंदी के आकार के छोटे छोटे शेप बनाकर इस तरह नाइफ से लाइनिंग वाले टेक्सचर दें। ये 20-25 बनाकर ड्राई कर ले। जैसे ही ये ड्राई होता है तो क्राफ्ट पे वॉल पुट्टी की डो की सहायता से इसे चिपकाकर कमल के फूल की तरह, लोटस फ्लावर की तरह आकार दें। समान दूरी पे 4 फ्लावर बनाकर इसे चिपका लें और ड्राई होने दें। दोस्तों ये 3D outliner है, किसी भी स्टेशनरी दुकान पे आसानी से मिल जाता है। जब भी हमें 3D outline करना होता है तो इसी की हम सहायता लेते हैं। और ये मार्बल पाउडर और फेविकोल से बना कोन है, ये भी वही काम करता है जो 3D outliner करता है।
इसे बनाने का तरीका मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ से देखकर आप आसानी से सीख सकते हैं। जो अपने दो बॉर्डर वाले क्राफ्ट बनाए थे उसमें से एक क्राफ्ट पे ये कोनिंग करें और मनपसंद डिज़ाइन बना लें। चाहे तो रेफरेंस ले सकते हैं। मैंने फ्री हैंड काम किया है, मुझे एंटिक लुक देना है तो थोड़ा सा डेकोरेटिव डिज़ाइन बना लिया है। आप चाहें तो कहीं से भी रेफरेंस ले लें, चाहे तो पहले पेंसिल से डिज़ाइन बना लें, फिर उसके बाद ये कोनिंग करें और धीरे धीरे इस क्राफ्ट को कंप्लीट करें। इसे ड्राई होने दें। चारों क्राफ्ट ड्राई हो गए हैं तो अब कलर की शुरुआत करते हैं। वॉल पुट्टी क्राफ्ट में हमेशा एक्रेलिक कलर से कलर करें, इससे बहुत ही बढ़िया शाइनिंग आती है। लोटस वाला क्राफ्ट और कोनिंग वाला क्राफ्ट सेंटर में बिल्कुल ब्लैक करें और इसे ड्राई होने दें। एक क्राफ्ट में हमने केवल बॉर्डर रखा था तो बॉर्डर को ब्लैक कलर से करें और ऊपर और नीचे गोल्ड कलर से इसे पेंट करें। एक बार करें, ड्राई होने दें, फिर दोबारा करें तो अपने आप शाइनिंग आ जाएगी। एक सेट हमने बिल्कुल प्लेन छोड़ा था तो इस पूरे सेट को आप गोल्ड कलर से कलर करें। दो बार करें, एक बार ड्राई होने दें, फिर दोबारा करें, अपने आप शाइनिंग आ जाएगी। स्पंज का टुकड़ा लें और उस पर सिल्वर कलर लगाएं और इसी से आप जितने भी डिज़ाइंस हैं, कोन वाले डिज़ाइंस और कमल वाले डिज़ाइंस, उन सब के जो ग्राउंड है उनको निकालें। एक बार हल्के हल्के इसे कोट करें, जैसे सूखता है तो दोबारा कोट करें। ये बहुत ही अच्छी डिटेलिंग इसकी आ जाएगी। दोस्तों, यहाँ पे मैंने जितने भी कलर्स इस्तेमाल किए हैं उनके नाम और नंबर सारे डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है, वहाँ से देखकर आप नोट कर सकते हैं और सेम कॉम्बिनेशन आप रख सकते हैं। आप चाहें तो खुद का कॉम्बिनेशन भी बना सकते हैं। गोल्ड वाले क्राफ्ट पे केवल ब्लैक कलर से लीफ जैसा डिज़ाइन बनाकर डिटेलिंग करेंगे। मैंने डायरेक्ट किया है, आप चाहें तो रेफरेंस भी ले सकते हैं, आप चाहें तो कोई और डिज़ाइन भी बना सकते हैं। इसे ड्राई होने दें। लोटस फ्लावर को मैंने पिंक कलर से कलर किया है, आप चाहें तो रेड कलर से भी कलर कर सकते हैं, क्योंकि सिल्वर है तो उस पर पिंक अच्छा लगेगा। इसे भी ड्राई होने दें। तो दोस्तों, छोटे अर्थन पॉट से बना ये mini planter तैयार है। इस planter को बनाकर आपने कमाल कर दिया। मैंने तो 400 कम बोला है, पसंद आने पे आप कहीं ज़्यादा प्रॉफिट ले सकते हैं। काम अच्छा करें, अपने काम को सोशल मीडिया में डालें ताकि लोगों को पसंद आए। अपने काम को अलग अलग आर्ट एंड क्राफ्ट के ग्रुप में डालें और लगातार काम करें।
ताकि लोगों को पसंद आए, तभी आपके काम की डिमांड आएगी। अगर घर के लिए बनाना है तो ढेर सारे सेट्स बनाकर कहीं भी रखेंगे, आपके इंटीरियर को और भी इन्हेंस करेगा। इस mini planter में हमेशा आर्टिफिशियल प्लांट इस्तेमाल करें, क्योंकि मिट्टी से और पानी से इसका जो रंग है वो ख़राब हो सकता है। क्राफ्ट करना अच्छा लगता है पर कई बार हम बना नहीं पाते, तो ये दो वॉल पुट्टी के ऑनलाइन क्लासेस अवेलेबल हैं, ये बेसिक क्लासेस हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। अगर आप मुझे फेसबुक पे देख रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ में फॉलो भी। इसके साथ ही आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं। अभी तो बस शुरुआत है, हज़ारों ऐसे बजट वाले craft ideas आने बाकी हैं। ऐसा कोई भी craft video आपसे छूट ना जाए, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में एक बेल आइकन है उसे भी दबा दें ताकि हर नया वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। दिवाली पे आपने खूब मेहनत किया, इसलिए थोड़ा हल्का वाला क्राफ्ट बनाया। आपके बहुमूल्य कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। जल्द मिलते हैं एक नए क्राफ्ट आइडिया के साथ। तब तक आप खुश रहें, सुरक्षित रहें। आप देख रहे थे मेरा चैनल craft pocket.